हे दोस्तों, welcome to our channel stock market India. आप अगर चैनल पे नया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना फॉर द जेन्युइन इन्फॉर्मेशन। और आपका कोई क्वेरीज है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना।
तो दोस्तों आज है थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2021 और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे एक बहुत ही शानदार टेक्सटाइल सेक्टर का market leader share Trident limited के ऊपर। आज की डेट पे एक नहीं बल्कि दो बड़े बड़े न्यूज़ आया है, तो चलिए देख लेते हैं कि क्या न्यूज़ है। और उसके साथ साथ ट्राइडेंट के अंदर आज की डेट पे कुछ खास चेंजेस तो देखने को नहीं मिला, बट आज की डेट पे जो पोजीशन है उसके ऊपर बेस करके क्या आपका आगे का रणनीति हो सकता है, इसके ऊपर भी हम पूरा डिस्कशन करेंगे। सो प्लीज़ वीडियो को बिना स्किप किए पूरा अंत तक देखना ताकि आपको अच्छे से समझ आए।
तो दोस्तों अगर आपके पास ट्रेडिंग करने के लिए DEMAT Account नहीं है तो अपस्टॉक्स जैसे बड़े प्लेटफॉर्म में DEMAT Account ओपन कर सकते हैं, जहां पे आपका ब्रोकरेज फीस ना के बराबर लगता है। लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपको सिंपली ये चार चीज़ों को तैयार रखना है, आपका आधार कार्ड, आपका पैन कार्ड, एक कैंसिल चेक एंड आपका सिग्नेचर, और आधे घंटे के अंदर आपका DEMAT Account बन जाएगा।
तो दोस्तों आज है थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2021, साल की आखिरी दिन और उसके साथ साथ आखिरी ट्रेडिंग डे पे आज की डेट में काफ़ी शानदार बुल रन देखने को मिला मार्केट के ऊपर। और उसके साथ साथ ट्राइडेंट लिमिटेड की शेयर के अंदर भी काफ़ी शानदार तेज़ी हमें देखने को मिला था, बट अनफॉर्चुनेटली एंड होते होते शेयर थोड़ा सा नीचे आके लगभग तिरपन रुपये पंद्रह पैसे पे ऑलमोस्ट एक से डेढ़ परसेंट की तेज़ी के साथ आज क्लोजिंग दिया। तो फिलहाल आज तो उतना कुछ खास मूवमेंट हमें देखने को नहीं मिला ट्राइडेंट की शेयर के अंदर, बट आगे आने वाले दिनों में कभी भी इसके अंदर काफ़ी शानदार एक ब्रेकआउट होने का चांस है, क्योंकि ऐसा ही दोस्तों दो न्यूज़ है, एक एक करके चलिए मैं आपको कवर करता हूँ। तो दोस्तों न्यूज़ का हेडलाइन आपके सामने है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये न्यूज़ का अपडेट है आज थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2021 को सुबह की दस बज के पचास मिनट का ये न्यूज़ है। Trident raise 50 crore rupees through commercial paper. इसके पहले भी हमने देखा था लगभग पाँच से छः महीने पहले ट्राइडेंट ने ठीक ऐसा ही दोस्तों 50 से 100 करोड़ का कमर्शियल पेपर इशू किया था, फंड रेज किया था, जो जिसके कारण दोस्तों उसके डायरेक्टली फायदा मिला था ट्राइडेंट को, ठीक है। और आज की डेट पे यहाँ पे आप देख सकते हो Trident on Friday announce that it has issued, फिर से इशू किया है कमर्शियल पेपर ऑलमोस्ट 50 करोड़ का इस बार, carved out of working capital limit. और उसके साथ साथ देख सकते हो यहाँ पे जो कमर्शियल पेपर इशू किया है उसके ऊपर जो रेटिंग आया है क्रिजिल का, एक बहुत ही दिग्गज रेटिंग एजेंसी कंपनी है इंडिया के अंदर, वन, ए वन प्लस का ये रेटिंग आया है क्रिजिल की तरफ से। तो ऑब्वियसली दोस्तों एक बहुत ही अच्छा न्यूज़ है। और यहाँ पे जो कमर्शियल पेपर का जो फिक्स्ड, अ, कूपन रेट यहाँ पे इशू किया है 4.15% का, जो कि आउटस्टैंडिंग है दोस्तों। तो ओवरऑल अगर हम बात करें कंपनी परफॉर्मेंस वाइज भी बहुत ही शानदार काम करे और उसके साथ साथ जो आप बोल सकते हो फाइनेंशियली ये जो कमर्शियल पेपर रेस करना या बीच बीच में फंड रेस कर रहा है, इससे भी दोस्तों डायरेक्टली यहाँ पे फायदा मिल रहा है कंपनी को, क्योंकि कंपनी का दोस्तों यहाँ पे आप बोल सकते हो वैल्यूएशन बढ़ रहा है। और उसके साथ साथ दोस्तों और एक अपडेट है, चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। ये तो बहुत ही अच्छा एंड पॉजिटिव अपडेट है, क्योंकि इसके पहले भी हमने जित देखा था जितने बारी ऐसे ही इशू किया था कमर्शियल पेपर, शेयर के अंदर हमें थोड़ा सा तेजी देखने को मिला। तो सबसे पहले जो नेक्स्ट न्यूज़ है दोस्तों यहाँ पे आपके सामने है, तो बेसिकली ये है ट्रेडिंग विंडो, जो क्लोजर ऑफ ट्रेडिंग विंडो को लेके। तो यहाँ पे आप पढ़ सकते हो It is hereby to inform that trading window is been closed. कब से क्लोज्ड होगा ध्यान से देखना पॉइंट को, सैटरडे मतलब टुमारो फर्स्ट जनवरी 2022 की से ये जो क्लोजिंग होगा। कब तक ये क्लोज रहेगा? Shall be reopened on third calendar day from the date of conclusion of board meeting in which financial result for quarter. मतलब जब कंपनी की बोर्ड मीटिंग का कंक्लूजन आउट होगा उससे आगे लगभग तीन ट्रेडिंग डेज के अंदर ये तक यहाँ पे आप बोल सकते हो कि ये जो ट्रेडिंग विंडो ये बंद रहेगा। अब ट्रेडिंग विंडो क्या होता है दोस्तों, बेसिकली जो इंट्राडे ट्रेडिंग या इनसाइडर ट्रेडिंग, ठीक है, ये सब चीज़ आपको यहाँ पे क्लोज देखने को मिलेगा। नॉर्मली आप यहाँ पे डिलीवरी ले सकते हो या बाई सेल नॉर्मली आप कर सकते हो, सीएनसी जो ऑर्डर है वो आप कर सकते हो, बट यहाँ पे आप इंट्राडे ट्रेडिंग या इनसाइडर ट्रेडिंग वगैरह ये सब बंद रहेगा। कब? फर्स्ट जनवरी मतलब कल से। कब तक? जब कंपनी का बोर्ड मीटिंग का कंक्लूजन आउट होगा उससे आगे तीन, यहाँ पे आप देख सकते हो क्लियर कट मेंशन किया है, थर्ड कैलेंडर डेज तक ये बंद रहेगा। तो ये दो अपडेट था जो कि बहुत ही शानदार अपडेट है, क्योंकि देखिए कंपनी का रिजल्ट कब आउट होगा उसी दिन हमें पता चलेगा, जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर का मीटिंग होगा। अभी तो डेट डिक्लेयर नहीं किया, बट फिलहाल यहाँ पे उसी दिन हमें पता चल जाएगा बहुत जल्दी। आप बस चैनल के साथ जुड़े रहना दोस्तों, जब भी आउट होगा कोई भी नोटिस फटाफट मैं आपको वीडियो के थ्रू शेयर कर दूंगा। अब जो इंपॉर्टेंट सवाल आ रहा है कि ट्राइडेंट के अंदर आपका आगे का क्या रणनीति हो सकता है, क्या शेयर के अंदर बाई करना भी इसी लेवल पे सही रहेगा या नहीं। सबसे पहले ये आपके सामने ओपन है, तीन महीने का कैंडल स्टिक चार्ट पैटर्न, ध्यान से देखना दोस्तों और ऑब्जर्व करना, बहुत कुछ यहाँ पे आपको सीखने को मिलेगा। सबसे पहले अगर हम बात करें दोस्तों, शेयर के अंदर जब तेज़ी आया था शेयर ऑलमोस्ट चालीस रुपये से पहुंच गया था साठ रुपये, और उस टाइम पे भी मैं आपको बताया भी था, याद होगा कि कभी भी दोस्तों ऐसे अपर सर्किट या लोअर सर्किट लगने वाला शेयर में अवॉइड करना ही सही रहेगा, इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए। शेयर के अंदर गिरावट हुआ, पैंतालीस रुपये तक शेयर यहाँ पे सपोर्ट मिला, फिर से ऊपर जाने की कोशिश, बट इस बार पचपन रुपये के आसपास ही यहाँ पे आप देख सकते हो रेजिस्टेंस फेस किया, फिर से हल्का सपोर्ट के बाद फिर से ऊपर जाने की कोशिश, सेम टू सेम पचपन सत्तावन रुपए के आसपास फिर से रेजिस्टेंस फेस, एंड उसके बाद जब नीचे की तरफ गिरा पचास रुपए के आसपास यहाँ पे सपोर्ट लगने के बाद ऑलमोस्ट आप बोल सकते हो कि एक हफ्ता दस दिन से शेयर के अंदर नॉर्मल ट्रेड या फ्लैट ट्रेडिंग हमें देखने को मिला। अगर हम बात करें आरएसआई इंडेक्स जिसका नंबर निकल कर है लगभग 55.32, यानी जो कि एक टाइम पे इस पर्टिकुलर जोन पे आप देख सकते हो एकदम हाईली ओवरबॉट जोन पे चल रहा था, वही आज की डेट पे एकदम न्यूट्रल जोन पे ट्रेड कर रहा है, जो कि बहुत ही अच्छा एंड पॉजिटिव संकेत है। नेक्स्ट अगर हम बात करें छः महीने के, तो यहाँ पे आपको नजर आएगा, देखिए शेयर के अंदर जब जब ऐसे तेज़ी होता है उसके बाद हल्का करेक्शन के बाद जब ये कंसोलिडेशन फेज चलता है, यही फेज में आपको शेयर के अंदर खरीदारी कर लेना चाहिए, ना कि जब शेयर जब तेज़ी हो उस टाइम पे गलती से मत खरीदना। बहुत लोग ये गलती करता है, जब शेयर खरीद मतलब जब तेज़ी होता है भागता है तब वो खरीदता है, बल्कि इसका ऑपोजिट करना चाहिए कि अच्छा फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग शेयर जब गिरता है उस टाइम पे आपको पिक करना चाहिए। अब अगर हम बात करें क्या सपोर्ट लेवल है, तो सबसे जो पहला स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल यहाँ पे साफ साफ निकल कर है वह है पचास रुपये का लेवल। क्योंकि इसके पहले भी मैं आपको कहा था कि ये जो पचास रुपये, सौ रुपये, दो सौ रुपये होता है, ये बेसिकली एक बेंचमार्क होता है कोई भी शेयर के लिए। एक बार क्रॉस कर गया तो वही एक बार रेजिस्टेंस हो जाता है, एक बार सपोर्ट हो जाता है। ठीक वैसे ही ट्राइडेंट के केस में भी आप देख सकते हो, जो कि एक बार पचास रुपये का लेवल क्रॉस कर जाने के बाद उसके नीचे जरूर आया था, पैंतालीस तक शेयर जरूर गया था, बट उसके बाद देखिए जब ऊपर आया तब देखिए पचास रुपये के नीचे दोस्तों ज़्यादा नहीं गया शेयर, इवन उसके ऊपर ही हमें काफ़ी सॉलिड सपोर्ट मिल रहा है। तो अगर आपको खरीदना है ट्राइडेंट का शेयर तो यहाँ पे मैं आपको दो लेवल बताता हूँ, अपर साइड में लोअर साइड में, दोनों ही केस में यहाँ पे आपको दिमाग में होना चाहिए। अगर लोअर साइड की लेवल की बात करें तो यहाँ पे आप खरीदना पचास रुपये से अराउंड बावन रुपये के आसपास। ये जो लेवल है ये लोअर साइड का लेवल है। अगर इस लेवल का आसपास आपको मिल गया शेयर तो यहाँ पे आप डेफिनेटली बाई कर सकते हो लॉन्ग टर्म की पॉइंट ऑफ व्यू को रख के। बट अगर शेयर के अंदर ऊपर की तरफ जंप आया तो उस केस में दोस्तों आप वेट करना कौन सा, किस कौन सा लेवल, वह सत्तावन रुपये, सत्तावन से साठ रुपए के लेवल के आसपास से अराउंड आप यहाँ पे बाई करना। क्योंकि इसके पहले भी हमने देखा था जब शेयर के अंदर तेजी आया था, एक बार साठ रुपए पे यहाँ पे रेजिस्टेंस फेस किया एंड लास्ट टाइम देखिए सत्तावन रुपए पे यहाँ पे रेजिस्टेंस फेस किया। तो यही रेजिस्टेंस के ऊपर जब एक बार ब्रेक होकर निकल जाएगा शेयर, तब वहाँ पे दोस्तों थोड़ा सा सेफ है, मतलब शेयर स्टेबल हो गया। तो उस केस में दोस्तों यहाँ पे आप शेयर ऊपर की तरफ ब्रेकआउट के बाद आप इन्वेस्ट करना है around seven, fifty seven to sixty rupees के आसपास, और नीचे की तरफ शेयर गिरता है तो उस केस में फिफ्टी टू फिफ्टी टू के आसपास यहाँ पे अराउंड आप शेयर के अंदर इन्वेस्ट कर सकते हो। और अगर हम बात करें देखिए शेयर के अंदर तभी इन्वेस्ट करना चाहिए जब शेयर ऐसे नॉर्मल ट्रेड कर रहा हो, मतलब फ्लैट ट्रेड कर रहा हो या करेक्शन में चल रहा हो। जैसे कि इसके पहले भी हमने देखा था, देखिए शेयर के अंदर जब जब तेज़ी आया था, इवन ट्राइडेंट के अंदर तो मैं बहुत पहले से इवन सात आठ रुपये जब चल रहा था लास्ट ईयर, उसी टाइम पे मैं रिकमेंड किया था। तो देखिए जब ये जो मौका, ये जो पोजीशन है ना, ये छोटा छोटा जब करेक्शन होता है, इसी मोमेंट का फ़ायदा उठा के आपको शेयर के अंदर इन्वेस्ट करना है और लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करना है। अगर हम बात करें आज के डेट में दोस्तों बहुत ही शानदार हमें कारोबार भी देखने को मिला, क्योंकि देखिए क्वालिटी स्टॉक है, क्वालिटी स्टॉक में ऑब्वियसली जो इन्वेस्टर्स है वो बेसिकली डिलीवरी उठाना ही ज़्यादा पसंद करते हैं। आज की डेट पे देखिए ऑलमोस्ट 27% के आसपास अराउंड शेयर डिलीवरी उठाया जा चुका है। तो वीडियो को ये भी वाइंड अप करता हूँ दोस्तों। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, वीडियो को लाइक करके जरूर एनकरेज करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।